हेलो फ्रेंड्स, आप सबका फिर से एक बार स्वागत है मेरे इस चैनल पे जिसका नाम है Ani - Creations और इस चैनल पे आपको ढेर सारी टेक से रिलेटेड नॉलेजेबल videos मिलती रहती हैं। तो फ्रेंड्स, आपको पता ही है मैंने जूम से रिलेटेड कई सारी videos बना करके अपलोड की हुई है अपने चैनल पे एंड इनका एक आपको Playlist भी मिल जाएगा जिसमें मैंने जूम से रिलेटेड जितने भी प्रॉब्लम्स होती है उनके सॉल्यूशन के videos डाले हुए हैं, तो आप उसे देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की जो Video है वो भी जूम से रिलेटेड ही है और ये जो क्वेश्चन है ये मुझे पूछा था रिवा कुमारी जी ने। तो रिभा कुमारी जी ने मुझसे पूछा था कि जो जूम ऐप है उसमें DP कैसे चेंज करें। तो ये मैंने पहले बताया ही हुआ था, लेकिन वो था मोबाइल में। तो रिभा कुमारी जी ने मुझसे पूछा कि laptop में इसे चेंज किस तरह से कर सकते हैं, मतलब laptop में आप अपने अकाउंट में DP कैसे चेंज करेंगे या फिर न्यू DP किस तरह से लगाएंगे। तो फ्रेंड्स चलिए, ये Video काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि मैं यहाँ पे आपको वो करके बताने वाली हूँ, वो भी अपने laptop से। तो आपको समझ में आ जाएगा कि किस तरह से आप अपने laptop से ये जो DP है Zoom account में आप लगा पाएंगे। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी किए हुए शुरू करते हैं इस Video को। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि अगर आप जूम एप्लीकेशन में अपनी DP को लगाना चाहते हैं वो भी laptop से, तो इसके आपको दो तरीके मिल जाएंगे, ठीक है। एक तो ये कि आपने जो laptop में अपना जो जूम एप्लीकेशन इंस्टॉल किया हुआ है, मतलब जो भी सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किया है जूम एप्लीकेशन का, उसके माध्यम से आप कर सकते हैं। दूसरा, अगर आपने जो ऐप है या फिर जो सॉफ्टवेयर है इंस्टॉल करके नहीं रखा है अपने laptop में, तो भी आप डायरेक्ट ब्राउज़र के माध्यम से भी जा कर के अपनी DP को चेंज कर सकते हैं। तो दो तरीके होते हैं laptop से इसे चेंज करने के लिए। आज मैं आपको पहला तरीका बताऊंगी एप्लीकेशन के माध्यम से, और जो दूसरा तरीका है वो भी जल्दी आपको पता चल जाएगा इसके नेक्स्ट वाली Video में, क्योंकि एक में अगर बताऊंगी तो Video काफ़ी ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो चलिए दोस्तों, कैसे करना है शुरू कर लेते हैं। आइए चलते हैं अपने laptop के स्क्रीन पर।
सो फ्रेंड्स, अभी मैं आ चुकी हूँ अपने laptop के स्क्रीन पर और यहाँ पे मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह से आप अपने Zoom account में अपना जो फोटो है, अपना जो DP है वो चेंज कर पाएंगे या फिर आप नया लगाना चाहते हैं तो वो भी लगा पाएंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले तो आपने Zoom Cloud Meeting का जो सॉफ्टवेयर होता है उसे इंस्टॉल किया ही हुआ होगा, तो उसका एक शॉर्टकट आपको दिखाई देगा। मैंने यहाँ पे इसे रखा हुआ है, तो सिंपली आपको उसे ओपन कर लेना है। अगर आपने उसे इंस्टॉल नहीं किया हुआ है तो उसे इंस्टॉल कर लीजिए। अगर आपको उसका प्रोसेस नहीं है तो आप कमेंट में बताइए, मैं आपको बता दूंगी कि आप अपने laptop में किस तरह से उसे इंस्टॉल करेंगे।
इस तरह से ओपन करने के बाद में आपको इस तरह का सरफेस दिखाई देगा। फिर उसके बाद में फ्रेंड्स, अगर आपको ये सरफेस दिखाई नहीं दे रहा है तो सिंपली आप जो है डायरेक्ट ब्राउजर से भी इसे ओपन कर सकते हैं। तो आपको अभी अपनी DP को चेंज करनी है तो सिंपली आपको चले जाना है सेटिंग वाले ऑप्शन पे, जो राइट का जो सेटिंग दिख रहा है यहाँ पे आपको चले जाना है, इस पे क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे आपको सेटिंग का सारा ऑप्शन यहाँ पे खुल करके आ जाएगा। अब आपको यहाँ पे जाना है प्रोफाइल पे। आप देख सकते हैं ये है प्रोफाइल वाला पेज। सिंपली आपको यहाँ पे चले जाना है एंड यहाँ पे जाने के बाद में आपकी जो फोटो यहाँ पे लगी हुई है वो शो होगी। अगर आपने नहीं लगाई है तो ये खाली होगी और अगर आपने पहले से कोई लगाई हुई होगी तो यहाँ पे दिखाई देगी, जैसे कि मेरी यहाँ पे शो हो रही है। तो सिंपली से आपको क्या करना है, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप फोटो पे जाएंगे ना, पेंसिल का एक आइकन यहाँ पे शो होता है, तो सिंपली उस पे आपको क्लिक करना है। एंड जैसे आप उस पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन मिलेगा, चेंज पिक्चर, सेव और कैंसिल। तो यहाँ पे आपको चेंज करना है। अगर आपने यह फोटो लगाई हुई होगी तो यहाँ पे चेंज करने का ऑप्शन आएगा और अगर नहीं लगाई हुई होगी तो ऐड फोटो का ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पे तो मैंने लगाई हुई है, सिंपली मुझे चेंज पिक्चर पे क्लिक कर देना है। फ्रेंड्स, जब भी आप चेंज पिक्चर पे क्लिक करेंगे ना तो आपके जो laptop का स्टोरेज है वो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ से चुन लेनी है कि आपने जो फोटो यहाँ पे डालनी है वो आपने कहाँ पे रखी हुई है। तो मैंने कुछ फोटो डेस्कटॉप पे रखा हुआ है तो डेस्कटॉप पे मैं चली जाती हूँ और आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे एक दो फोटो रखी हुई है। तो सिंपली आपको क्या करना है कि जिस भी फोटो को आपको लगाना है उसे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में ये यहाँ पे सेलेक्ट हो जाएगा एंड सिंपली आपको यहाँ पे ओपन पे क्लिक करना है। एंड जैसे आप ओपन पे क्लिक करेंगे ये फोटो यहाँ पे आ जाएगी। अब यहाँ से आप इसे ड्रैग कर सकते हैं ऊपर नीचे जिस भी पोजीशन पे रखना चाहें। एंड इवन यहाँ जो माइनस और प्लस का ऑप्शन है यहाँ से आप इसे जूम इन और जूम आउट भी कर सकते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो सिंपली आप इसे जूम इन और जूम आउट भी कर सकते हैं। आपको जब तक संतुष्टि ना हो तब तक आप उसे सेट कर सकते हैं। एंड जब आप संतुष्ट हो जाए कि हाँ इतनी फोटो मेरी होनी चाहिए, दिखनी चाहिए, उसके बाद में आप सिंपली सा सेव पे क्लिक करेंगे और जैसे आप सेव पे क्लिक करेंगे थोड़ी देर आपको यहाँ पे वेट करना है और ये देखिए फोटो यहाँ पे सेट हो चुका है। बस ये सिंपल सा तरीका है अपनी जो भी आपने जूम में अकाउंट बनाई हुई है उस पे फोटो को सेट करने का, DP को चेंज करने का। इसी तरह से आप जितनी बार चाहें उतनी बार आप अपनी DP को चेंज कर सकते हैं। तो बस यही छोटी सी ट्रिक है जो आपको यहाँ पे अपनानी है। फ्रेंड्स, जूम से रिलेटेड किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम हो तो आप मेरी Playlist चेक कर सकते हैं जो कि Zoom Cloud Meetings के नाम से आपको मिल जाएगी। तो बस ये छोटी सी वीडियो है फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी।
सो देखा फ्रेंड्स, कितनी आसानी से आप जो है अपनी DP लगा सकते हैं अपने जूम के अकाउंट पे, और जितनी बार चाहें उतनी बार आप चेंज भी कर सकते हैं। तो जैसा कि मैंने पहले आपको बताया था, इसके दो तरीके हैं। पहला तरीका मैंने आपको बता दिया है जो कि एप्लीकेशन के माध्यम से होता है। दूसरा आपका ब्राउज़र से डायरेक्ट भी आप कर सकते हैं और वो काफ़ी ज़्यादा आसान है, उसे करने में आपको ज़्यादा समय नहीं लगेगा और उसके लिए भी अलग से एक वीडियो बन करके आ जाएगी जो छोटी सी होगी। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, आपको पता चल गया होगा कि आप किस तरह से जो है अपनी DP चेंज करेंगे या फिर न्यू DP लगाएंगे अपने Zoom Account में। चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी तरह की अच्छी अच्छी videos आपको इसी चैनल पे देखने के लिए मिलती रहेंगी। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।